Hello Students, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल toppers talk में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स शेयर करने वाला हूँ neet 2021 की एग्जामिनेशंस के जो एक पेपर रहेंगे उसको अटेम्प्ट करने को लेकर के। ये जो टिप्स रहेगी ये कुछ टॉपर्स के द्वारा भी सजेस्ट की गई है और experts के द्वारा भी सजेस्ट की गई है। ये वो टिप्स है जो आपको 300 से लेकर के आपको 650 प्लस तक आपको स्कोर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। तो दोस्तों, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अपनी इस यूट्यूब चैनल पे मैं neet के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेटेड इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहता हूँ। सो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो आपको मिलते रहे और खास तौर पर नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर से क्लिक कर लेना। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक टिप ये देना चाहूँगा कि मॉक टेस्ट। जी हाँ दोस्तों, मॉक टेस्ट टेस्ट एक ऐसी आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगा जो आपको एग्जाम्स के जो पैटर्न है उसको अटेम्प्ट करने में बूस्ट करने वाला है। अब आपकी बात ये आएगी जैसे कि यहाँ पर एग्जाम के पैटर्न की बात हो रही है तो इसमें मॉक टेस्ट का क्या रोल रहेगा, तो इसमें यही एक इम्पोर्टेंट रोल है। जैसे कि आप मॉक टेस्ट जिस तरीके से आप देते रहोगे रेगुलरली, उसके हिसाब से ही आपको पता लगेगा कि आपको कौन सा सेक्शन सबसे पहले अटेम्प्ट करना है neet की एग्जाम में, राइट। चाहे आप मॉक टेस्ट किसी भी इंस्टीट्यूट का आप यूज़ करना चाहे यूज़ कर सकते हो। अब उसका एक मॉक टेस्ट जो है वो आपको रेगुलरली जो भी अटेंड करते रहना है, उसी मॉक टेस्ट की जो प्रैक्टिस रहेगी वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। इसी मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस के हिसाब से आपको खुद को आइडिया आ जाएगा कि आपको neet की एग्जामिनेशन का जो पैटर्न है एग्जाम का, उसको किस तरीके से सेक्शन वाइज आपको अटेंड करना है। अब यहाँ पे सबसे पहला चीज़ यही आती है कि कौन सा सेक्शन जो है वो आपको पहले अटेम्प्ट करना है। तो उसके लिए मैं आपको रिकमेंड यही करूँगा कि आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से जो है वो पेपर का सेक्शन चॉइस करें। मान लीजिए कि आपको पहले बायोलॉजी अटेम्प्ट करना है तो बायोलॉजी करें, आपको फिजिक्स पहले अटेम्प्ट करना है वो ज़्यादा आपके लिए कन्वीनियंट है तो वो आपके लिए कन्वी आपके हिसाब से आप अटेम्प्ट करें। आपको लग रहा है केमिस्ट्री अटेम्प्ट करना जैसा है तो पहले वो केमिस्ट्री को अटेम्प्ट करें। लेकिन आप ये चीज़ एग्ज़ाम के दिन डिसाइड नहीं कर सकते, ये चीज़ आपको खास ध्यान रखना है, राइट। तो जो भी है उस चीज़ को आपको पहले से ही डिसाइड करना है कि आपको कौन सा सेक्शन अटेम्प्ट करना रहेगा एग्जाम के टाइम पर। तो वो चीज़ कब पॉसिबल हो पाएगी, जब आपने मॉक टेस्ट में प्रैक्टिस की होगी तब। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? तो वो मॉक टेस्ट ही है जो आपको आपके पूरे डिटेल में एनालिसिस देगा कि आपको कौन सी चीज़ पे आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अब ज़्यादा टॉपर स्टूडेंट्स का ये रेशियो रहा है और experts का ये रेशियो रहा है कि वो सबसे पहले बायोलॉजी अटेम्प्ट करते हैं। अब यहाँ पे इस केस में सारे स्टूडेंट्स का जो है वो अलग-अलग ओपिनियन हो सकता है, आपका कुछ अलग हो सकता है, मेरा कुछ अलग है, कुछ टॉपर्स का जो है वो अलग ओपिनियन रहा था। पहला जो है बायोलॉजी वो टॉपर्स और experts के हिसाब से है, उसका एक बेस्ट रीजन ये है, सबसे पहली चीज़ का सबसे नंबर ऑफ क्वेश्चन उसके सबसे ज़्यादा वही है, और दूसरी चीज़ है वो पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ज़्यादा रहता है बायोलॉजी। तो अगर आपने एनसीईआरटी अच्छे से किया है तो आप बायोलॉजी पहले से अटेम्प्ट करें। और दूसरी चीज़ ये है कि बायोलॉजी में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसका जो आंसर होगा उसमें दो ही चीज़ होगी, या तो आपको आ रहा है या तो नहीं आ रहा है, उसमें कोई कैलकुलेशन तो लगाना नहीं है। तो उसमें जो है वो आपको सबसे कम जो टाइम कंज्यूम वाला जो सेक्शन रहेगा वो बायोलॉजी रहता है। That means कि अगर क्वेश्चन का आंसर अगर आपको आ रहा है तो पहले क्वेश्चन पढ़ते ही आपको पता लग जाएगा कि क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, राइट। क्वेश्चन का आंसर आपको आ रहा है तो आ रहा है, नहीं आ रहा तो नहीं आ रहा। तो ये एक सबसे प्लस और बेस्ट बेनिफिशियल पार्ट जो है वो यही है कि बायोलॉजी में आपको ज़्यादा टाइम निकालना नहीं है। क्वेश्चन आ रहा है तो आ रहा है, नहीं आ रहा तो नहीं आ रहा, राइट। तो एक ये सबसे पहली चीज़ है कि आपको कौन सा सेक्शन अटेम्प्ट करना है। तो अगर मैं रहूँगा या कुछ जो टॉपर्स के रिव्यू रहे उसके हिसाब से पहला रहता है बायोलॉजी, then उसके बाद जो है केमिस्ट्री या फिर आप फिजिक्स ले सकते हैं। अब यहाँ पे फिजिक्स वाला पार्ट जो कैलकुलेशन वाला पार्ट होता है कुछ स्टूडेंट्स का बहुत ही ज़बरदस्त होता है, जो बोल रहे हैं कि मैंने देखा क्वेश्चन फटाक से उसका आंसर आ गया, राइट। तो फिजिक्स भी आप चाहे तो उसको चॉइस कर सकते हैं सेकंड चॉइस के लिए। तो ज़्यादातर यहाँ पर टॉपर्स के जो रिव्यूज रहे और एक्सपर्ट्स का जो ओपिनियन रहा है वो है फिजिक्स का, तो फिजिक्स कर सकते हैं। Then उसके बाद आपका जो सेगमेंट रहता है सेक्शन जो है वो केमिस्ट्री का। तो इस टाइप से आप क्वेश्चन का जो पेपर, क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करने का जो सीक्वेंस है आप बीपीसी भी रख सकते हैं या पीसीबी भी रख सकते हैं या सीपीबी भी रख सकते हैं, जो भी आपको कन्वीनियंट हो उस हिसाब से आपको सेक्शन वाइज आपको अटेम्प्ट करना है पेपर को। खास ध्यान देना मेरी इस बात को कि जो भी सेक्शन आपको कन्वीनियंट हो उसके हिसाब से ही आपको neet का पूरा पेपर जो है वो अटेम्प्ट करना है। अब दूसरी चीज़, जैसे कि पूरे पेपर को हमें तीन राउंड में अलग-अलग डिवाइड करना है। पहला राउंड जो रहेगा उसमें आप मान के चले आप 145 मिनट के अंदर आपको 150 क्वेश्चन जो है कंप्लीट करना है। एनी how, यानी कि जो क्वेश्चन आ रहा है उसको तुरंत ही टिक करके उसको खत्म करो। Second question, third question, fourth question, जो क्वेश्चन आ रहा है उसको तुरंत ही टिक करो और उसको खत्म करो, राइट। तो पहला जो राउंड आपका रहेगा one forty, forty to one forty five minute का आपका मैक्सिमम रहना चाहिए। वो पता है कि 150 तक तो जाना ही वाला है वो, लेकिन आप उसको कोशिश करना कि 145 तक आप उसको क्लोज कर पाए 150 क्वेश्चन को। सेकंड राउंड रहेगा वो आपका 20 मिनट का रहेगा और थर्ड राउंड जो आप, आपका रहेगा वो रिमेनिंग 15 मिनट का रहेगा, राइट। तो इस तरीके से तीन अलग अलग राउंड्स में आपको पूरे क्वेश्चन के पेपर को पहले से डिवाइड कर रखना है। तो ये सारी चीज़ें कब पॉसिबल हो पाएगी, जब आपने मॉक टेस्ट दिए होंगे और प्रैक्टिस की होगी तब, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से जैसे कि मैंने आपको बताया तीन अलग अलग राउंड में डिवाइड कर लेना क्वेश्चन पेपर को। सो जो क्वेश्चन आ रहा है उसको फटाफट से ठीक करके नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमको चले जाना है। Then उसके बाद जो हमको लग रहा है कि क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है उसको सोच के करना पड़ेगा तो उसको तुरंत छोड़ दो, उसको सेकेंड राउंड में आप अटेम्प्ट करना जिसको, जिसमें आपको ट्वेंटी मिनट मिलने वाला है, राइट। और लास्ट फिफ्टीन मिनट में क्या करेंगे, जैसे कि पाँच से छः क्वेश्चन तो हर एक एग्जाम में ऐसे आते ही आते हैं जिसमें आपको डिफिकल्टी फेस करनी पड़ती है, राइट। जिसमें आपका कैलकुलेशन वाला पार्ट भी रहेगा या आपको ऐसा लगेगा तो आउट ऑफ सिलेबस होगा, ठीक है। तो उसमें आपका टाइम कंज्यूमिंग रहेगा, क्योंकि पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे होते ही है जो आपका टाइम को कंज्यूम करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को सबसे लास्ट में देखना है जब अगर आपके पास टाइम है तो, ठीक है ना। सबसे मोस्ट और लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि अगर आपको क्वेश्चन आ रहा है तो तुरंत ही उसका ओएमआर शीट पर बबलिंग कर देना है। आप ये सोच करके मत चलना कि मैं अभी साइड में टिक कर लेता हूँ या कर लेती हूँ, बाद में उसको बबलिंग कर लूँगी, तो ये ब्लंडर मिस्टेक बिल्कुल भी मत करना। ये सारी ब्लंडर मिस्टेक है जो आपको आगे जाके फेस करनी पड़ती है, राइट। आप ये सोच के चल रहे हो कि पांच क्वेश्चन है जिसका ये आंसर हो सकता है तो मैं इसको साइड में टिक कर लेता हूँ या कर लेती हूँ, बाद में मैं इसको कर लूँगी। फिर क्वेश्चन खत्म करने के टाइम पे जैसे जैसे टाइम ओवर होते जा रहा होता है उस टाइम पे क्या होता है कि वो जो पांच क्वेश्चन हम लोग साइड में टिक किए होते हैं वो रह जाते हैं ओएमआर शीट में मार्क करने के लिए। तो ऐसे जो मार्क्स होते हैं जो हमारे रैंकिंग को डाउनग्रेड कर देते हैं, जो छूट जाते हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन आ रहा है तो तुरंत ही उसको ओएमआर शीट पे बबलिंग करके उसको मार्क कर देना है, ठीक है। सो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए और भी ज़्यादा बेहतरीन टिप्स लेकर आने वाला हूँ नीट प्रिपरेशन को लेकर के। और जैसे जैसे नीट से अपडेट आते जाएंगे मैं आपको अपनी चैनल पे अपडेट करते रहने वाला हूँ। जैसे कि इसके एप्लीकेशन फॉर्म भी आने वाले हैं, जैसा ही फॉर्म रिलीज होगा मैं आपके लिए इसका पूरा एक ट्यूटोरियल लेकर आऊँगा कि आपको नीट का एप्लीकेशन फॉर्म कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करके पूरा फिलअप करना है। पूरी डिटेल में मैं आपको प्रैक्टिकल बताने वाला हूं। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर से क्लिक कर लेना ताकि आने वाले लेटेस्ट अपडेटेड वीडियोस आपको मिलते रहे।